तो अब हम कर लेंगे अपने कपड़े पर कटिंग। ये मैंने कपड़ा ले लिया है और ये जो हमने ब्राउन पेपर पर कटिंग करी थी, इसको मैंने आपको पहले भी बताया था, इसको फेंकना नहीं है। तो अब मैं इसका यूज़ करूँगी। ठीक है, ब्राउन पेपर का जो हमने लिया है, इसको हम अपने कपड़े पर रखकर एज it is as हम इसको निशान निशान लगा देंगे और इसकी कटिंग कर देंगे। ठीक है, उससे फिर हमें दोबारा मेजरमेंट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और डबल कपड़ा मैंने लिया है यहाँ पर और मैं एक साइड कॉर्नर में रखकर अपने ब्राउन पेपर को अच्छे से सेट करके अब मैं लगा लूँगी इससे चौक से निशान। जैसे हमारे ब्राउन पेपर पर निशान लगा हुआ है, वैसे ही आपको कपड़े पर निशान लगाना है चौक से। डबल कपड़ा लेने से थोड़ा हमारा बिब जो है वो थोड़ा मोटा दिखेगा और अच्छा भी लगेगा। तो ये मैंने पूरा निशान लगा दिया है। अब हम कपड़े की जो है वो कटिंग कर लेंगे अच्छे से। ठीक है, ये देखिए ये लग चुका है पूरा निशान। ब्राउन पेपर आपको साइड रख देना है और कपड़े की जो है वो कटिंग कर लेनी है फैब्रिक सीजर से। साइड में से मैंने बिब इसलिए निकाला है ताकि हमारा कपड़ा बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। ठीक है, अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे अच्छे से।
जिससे आपने निकाला है ना वो इन बच्चों को दो
क्या निकाला अच्छा ये
क्या करना है वो बताना है। मुझे दो निकलवाने मैंने एक ही नंबर पे दो बनाए।
दो है ना हाँ तो दोनों निकले मैंने तीन निकलवाए
तो ये हमारे बिब की जो है वो कटिंग मैंने कर दी है। अब हम डोरी बना लेंगे। येलो के साथ मैं ब्लैक कलर की डोरी रख रही हूँ। मैंने लास्ट वीडियो में इससे अपनी स्कर्ट बनाई थी, तो ये उसी का बचा हुआ कपड़ा है। जैसा कि मैंने आपको बताया था, बचा हुआ कपड़ा आपको बिल्कुल फेंकना नहीं है।
मेरा सरदार कुमार
तो जैसे ही हमने ड्राफ्टिंग करी थी ब्राउन पेपर पर, सेम वैसे ही हम जो है अपने कपड़े पर स्ट्रिप की कटिंग कर लेंगे।
पता नहीं मैंने कहाँ ये वो थोड़ी देखी
यहाँ पे मैंने उतनी ही स्ट्रिप की कटिंग करनी है जितनी मैंने ब्राउन पेपर पे की थी। तो पहले मैं निशान लगा दूँगी।
नंबर सेव करो और सर्टिफिकेट लिख के टाइप करो।
ठीक है, थोड़ा आड़ी पट्टी आपको लेनी है
कॉन्टैक्ट नंबर अलग होता है।
ताकि आपके बिब में जो है वो अच्छे से लग जाए, क्योंकि बिब हमारा गोल है नीचे से, तो सीधी पट्टी लगाने में थोड़ी मुश्किलें होती हैं, तो इसलिए आपको आड़ी पट्टी जो है वो लेनी है।
ओ टी पी नंबर आता है ना
तो यहाँ मैंने निशान लगा दिया है।
ओ टी पी आएगा।
तो ये नंबर है ना, ये नंबर ओटीपी नहीं आएगा इसमें?
और अब मैं जो है अपनी दूसरी डोरी का भी निशान लगा लूँगी, क्योंकि दो चाहिए हमें स्ट्रिप, ताकि अगर कहीं भी हमें लगता है कि यहाँ पर छोटी पड़ गई डोरी तो हम उसको वहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं।
ओटीपी तो आ जाएगा तुम्हारे व्हाट्सएप
यहाँ ऊपर भी मैं निशान लगा दिए मैंने, सेम जैसे मैंने ड्राफ्टिंग का करा था वैसा ही मैं यहाँ कर रही हूँ कपड़े पर। तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आप चाहें तो डायरेक्ट कपड़े पर कटिंग कर सकते हैं। और अब हम अपनी स्ट्रिप की जो है वो कटिंग कर लेंगे। साथ ही साथ मेरी वीडियो को लाइक भी कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो ये हमारी दोनों डोरियाँ जो हैं वो कट चुकी हैं। एक डोरी मैंने काट ली है, दूसरी डोरी भी अब मैं यहाँ पे काट लूँगी, इसको मैं साइड रख दूँगी, ठीक है। अब मैं अपनी दूसरी डोरी का जो है वो निशान लगा लेती हूँ। ये ऊपर से मैंने नाप लिया, जो जितना भी मेरा ऊपर का पार्ट है, नौ पार्ट, नौ है, नौ इंच, तो नौ इंच की ही जो है मैं वो डोरी काट लूँगी, ठीक है। यहाँ देखिए मैंने नौ इंच का निशान लगा दिया है, क्योंकि हमारे बिब के ऊपर जो है वो नौ इंच का ही पट्टी आएगी, तो मैंने नौ इंच का ही निशान लगा दिया।
ये नंबर नहीं आया।
अगर आपकी बड़ी है तो आप बड़ी पट्टी ले लीजिए। और दो इंच मैंने इसकी विथ रखी है, थोड़ा सा मोड़ने में भी ये आ जाएगी, तो इसलिए मैंने इसकी विड्थ थोड़ी ज़्यादा रखी है ताकि मैं इसको अच्छे से फोल्ड कर सकूँ।
मतलब तुमने वहाँ पे कौन सा नंबर लिखा था? व्हाट्सएप नंबर नहीं है।
और मैं अब इसमें सीधे सीधे निशान लगा लूँगी और मैं इसकी कटिंग कर दूँगी। आपको सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। यह हमने कटिंग कर ली है अपनी स्ट्रिप की, ठीक है। नौ इंच हमने कटिंग रखी है इसकी, दो इंच मैंने एक्स्ट्रा रख दिया है ताकि जो भी छोटा बड़ा हो वो उसमें एडजस्ट हो जाए, ठीक है। आप ज़्यादा कपड़ा रखें तो कोई दिक्कत नहीं है, पर कम नहीं होना चाहिए।
यार ये
तो ये हमारा बिब भी कट चुका है, स्ट्रिप भी कट चुकी है हमारी। अब हम जो है इसकी सिलाई करते हैं। ये हमने बिब का कपड़ा जो डबल कपड़ा लिया था, इन दोनों को सीधे कपड़े को अंदर की तरफ रखना है, सॉरी सीधे कपड़े दोनों बाहर की तरफ रखने हैं और पहले इस पर सिलाई लगा लेनी है।
हाँ।
रफ़ आपको सिलाई जो है वो इस पर लगा लेनी है, क्योंकि इसके ऊपर हम पट्टी लगाएंगे। तो मैंने रफ़ सिलाई लगा लिया। आप किसी और की मदद से अच्छे से इसको सिलाई इस पर लगा लें,
नंबर नहीं गई। तो भैया ने क्या कहते हैं, कह रही थी अभी गए नहीं तुम?
ठीक है। थोड़ा सा ये गोल बिब है हमारा, तो थोड़ी सी डिफ़िकल्टीज़ आएंगी, बट ये अच्छे से जो है हमारा स्टिच हो जाएगा, ठीक है।
लंच नहीं करे? अभी नहीं करी पूछ रही हूँ।
थोड़ा सा बस आपको ध्यान देना है, वीडियो को पूरा देखना है, एक भी पार्ट वीडियो का स्किप ना करें।
अच्छा क्या लाई ना?
और यहाँ मैं अपने बिब पर जो है वो पूरी सिलाई में गोल लगा दूँगी।
मैं मैं सब्जी ले।
सो, अब हम अपनी बिब की जो है स्ट्रिप जो हमने काटी थी उसकी भी हम सिलाई लगा लेंगे। जो हमने ब्लैक कलर के धागे से जो सिलाई लगाई है उसी के ऊपर आपको सिलाई लगानी है। ठीक है, ना ही तो ज़्यादा आगे लगानी है सिलाई और ना ही बहुत ज़्यादा किनारे पर लगानी है। आप किसी की हेल्प से इसको पीछे से पुल आउट कराते जाएं, ठीक है। और इस तरीके से आपको अच्छे से जो है पूरी गोलाई में बिब की जो है वो स्ट्रिप को लगा देना है। <clears throat> जैसे मैंने लगाया है आपको सेम वैसे ही स्ट्रिप को लगाना है। तो ये देखिए मैंने ये लगा दिया है। बहुत ही ध्यान से और बहुत ही केयरफुली आपको लगाना है। ये हमारी पूरी स्ट्रिप लग चुकी है। अब मैं जो ऊपर का पार्ट है इसको भी मोड़ दूंगी, ठीक है। इसको भी फोल्ड कर कर मैं जो है मोड़ दूंगी। ये हमारा फाइनल लुक होगा। पाइपिंग जो है हम मोड़ देंगे और ये हमारे बिब को जो है वो एक फाइनल लुक दे देगी। <clears throat> तो यहाँ पर भी मैं इसको सिलाई लगाती जाऊंगी और मोड़ती जाऊंगी, ठीक है। इसी तरीके से आपको सिलाई लगानी है और इसको मोड़ते जाना है। ब्लैक के साथ येलो कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। आप चाहें तो रेड या फिर ब्लू भी यूज़ कर सकते हो। देखिए हमारा ये पूरा कंप्लीट हो चुकी है। ऊपर की डोरियाँ जो है वो मैं इसको इसके बराबर काट दूँगी, ठीक है। दोनों डोरी हमारी बराबर कर लेंगे हम। अब जो ऊपर वाला पार्ट है इस पर भी हम अपनी स्ट्रिप लगा देते हैं। इस पर भी मैंने सेम वैसे ही करा था, पहले मैंने अंदर वाला पार्ट मोड़ा, अब मैं इसको भी डबल फोल्ड करके जो है वो सिलाई लगा दूंगी, ठीक है। थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा होती है तो हम उसको काट देंगे। अगर ये पूरी कंप्लीट बैठ जाती है तो वेल एंड गुड है, कोई काटने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए मैंने जो है अच्छे से मैं इसको भी सिलाई लगा दूंगी। इस पर मोड़ते जानी है आपको पट्टी और सिलाई लगाते जाना है, ठीक है। जो इससे पहले मैंने आपको ड्राफ्टिंग की वीडियो दिखाई थी वो I hope आपने वो भी देखी होगी। अब मैं अपनी स्ट्रिप को मोड़ लेती हूँ, इसको भी मैं डबल फोल्ड करूँगी इस तरीके से ताकि मेरे धागे ना निकलें। और ये मैं फाइनल लुक जो है अपने बिब को दे दूँगी और फिर हमारा बिब जो है वो पूरा रेडी हो जाएगा। तो अब मैं इस पर भी जो है वो सिलाई लगा देती हूँ। आपको सीधी सिंपल सिलाई लगानी है और आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो मैं ये सिलाई लगा दूँगी अब सीधी अपनी डोरी पर।
तो ये देखिए सिलाई को मैंने लगा दिया है और ये मेरी पूरा बिब जो है वो तैयार हो चुका है। डोरियाँ भी मेरी बन चुकी हैं, ऊपर वाला जो पार्ट था इनको मैंने मोड़ दिया है अंदर की तरफ, ठीक है, ताकि इसके धागे ना निकलें। और ये हमारा बिब जो है वो तैयार हो चुका है। आई होप आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें, कमेंट करें जो भी आपको अच्छा लगा पार्ट वीडियो का, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, जब तक के लिए बाय बाय।